Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएंगे टिंडा की बहुत ही टेस्टी सब्जी। वैसे तो टिंडा की सब्ज़ी ज़्यादातर लोगों को पसंद नहीं आती है। अगर आप इस तरह से बनाओगे तो सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी ये सब्ज़ी। बहुत ही आसान है इस सब्ज़ी को बनाना और बहुत ही फटाफट से ये बन जाती है। बहुत ही कम मसाले में, बहुत ही कम टाइम में बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से आप बनाकर तैयार कर सकते हो। तो आइए इस टेस्टी सी सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पर हमने 250 ग्राम टिंडा ले लिया है। तो टिंडे को पहले अच्छे से धुल करके क्लीन कर लेना है। इसके बाद हम इसे छीलेंगे। तो आप नाइफ़ की हेल्प से या फिर पीलर की हेल्प से इसे अच्छे से छील लीजिए। ये देखिए, इसका मतलब छिलका जो है उसे हटा देना है आपको। इसी तरह से हमने यहाँ पर एक टिंडा छील लिया है। ये देखिए इस तरह से। तो इसी तरह से सारे टिंडे को छील लेना है और उसके बाद हम इसे कट करेंगे। तो मैं इस तरह से इसे कट कर रही हूँ, ये देखिए। और आप चाहो तो इस तरह से भी कट कर सकते हो, जैसा आपको पसंद हो अपने हिसाब से आप कट कर लीजिए। तो यहाँ पर हमने सारे टिंडे को कट करके साइड में रख लेना है और इसके बाद गैस पर हमें कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई की गर्म होती हम इसमें तेल डाल देंगे। तो एक बड़ा चम्मच इसमें तेल डाल दीजिए। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें टिंडा डालेंगे। तो सबसे पहले हम टिंडा को फ्राई करेंगे। टिंडा को फ्राई करने से सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। मतलब इसका जो थोड़ा सा फीका टेस्ट रहता है वो बहुत ही अच्छा, मतलब एकदम सोंधापन आता है सब्ज़ी में। तो आप एक बार इसे फ्राई करके ज़रूर ट्राई करिएगा, तभी ये सब्ज़ी अच्छी बनती है। तो इस तरह से हम टिंडा को पहले फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसे देख लेंगे, हल्का हल्का सा इस पर कलर आ रहा है, तब इसे हम कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। सारे टिंडे को हमें कढ़ाई से बाहर निकाल लेना है। तीन से चार मिनट के लिए इसे फ्राई करना है, ये देखिए। और इसके बाद इसी तेल में हम जीरा डाल देंगे। जैसे ही जीरा तड़कने लगेगा इसके बाद इसमें हम प्याज डालेंगे। ये देखिए, एक मीडियम साइज़ को प्याज करके, मतलब मीडियम साइज़ के प्याज को हमने कट करके इसमें ऐड किया है। प्याज को फ्राई करेंगे हल्का सा कलर चेंज होने तक। इसके बाद इसमें हम होममेड सब्जी मसाला डालेंगे। आप बेसिक मसाले यहाँ पर ले सकते हो। और इसके बाद थोड़ा सा हम मैगी मसाला डालेंगे, एक छोटा चम्मच, पूरा नहीं डालना है हमें। और इसके बाद एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर मैगी मसाला आप ज़रूर यूज करें, इससे बहुत ही टेस्ट अच्छा आएगा। और इसके बाद हमने इसमें टमाटर डाल दिए, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देना है। ये देखिए, और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है। लो फ्लेम पर इसे ढक देंगे।
एक मिनट तक हमने इसे ढक दिया। एक मिनट बाद ढक्कन हटाकर फिर से इसे मिक्स करेंगे। और अगर आपको यहाँ पर लगे कि मसाला जल रहा है तो आप एक से दो चम्मच इसमें पानी ऐड कर दीजिए। ये देखिए, मसाले को अच्छे से पका लेना है। जैसे मसाला अच्छे से पक जाएगा, तेल छोड़ने लगेगा, हम इसमें फ्राई किया हुआ टिंडा डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर देना है बिल्कुल इस तरह से। जैसे ही सब्ज़ी अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो हम इसे ढक देंगे फिर से और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे, हाई नहीं रखना है। एक मिनट तक इसे ढके रहेंगे। एक मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएँगे और फिर से सब्ज़ी को अच्छे से चलाएँगे। सब्ज़ी जैसे ही तेल छोड़ने लगेगी वैसे हम इसमें पानी डाल देंगे। तो मैं इसमें सिर्फ आधा छोटा गिलास पानी डाल रही हूँ। अगर आपको ग्रेवी वाली बनाना है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी बढ़ा दीजिए और अच्छे से मिक्स करके हमें इसे ढक देना है और गैस का फ्लेम हाई कर देना है। जैसे ही उबाला जाएगा इसका ढक्कन हटाएंगे और सब्जी को एक बार फिर से मिक्स करके इसे ढक करके अच्छे से पका लेंगे
और गैस का फ्लेम लो रखेंगे।
तो यहाँ पर हमारी सब्जी बहुत ही अच्छे से पककर रेडी हो गई है। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से पकी है सब्जी हमारी और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर रेडी है। इसमें हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। इसके बाद हम इस सब्जी को सर्व करेंगे। और हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं इसी तरह से हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और इस तरह से आप एक बार टिंडा की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। मतलब जो टिंडा खाना पसंद नहीं करते हैं वो भी इसे मांग मांग कर खाएंगे, इतनी ज़्यादा ये स्वादिष्ट बनती है। तो है ना कितना आसान इस सब्ज़ी को बनाना और बहुत ही बेहतरीन टेस्ट इसका आएगा। तो एक बार इस तरह से आप ज़रूर बनाकर खाइएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये सब्ज़ी आपको कैसी लगी। और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।